तो दोस्तों अगर आप भी वेट कर रहे हैं एक सस्ते 5G स्मार्ट फोन का तो रियल्मी आप लोग के लिए लेकर आ रहा है बहुती जबरदस फोन जो की रिको लॉंच होने वाला है लेकिन यहां पर इसकी प्राइज लीग हो चुकी है और आज हम इस वीडियो के अंदर आप तो आपको फोन देखने को मिलेंगे यानि की सीरीज आ रही है जहां पर आपको रियल्मी एक सेवन और एक सेवन प्रो देखने को मिलेगा जो कि दोनों ही फोन 5G को सपोर्ट करेंगे यहां पर आपको 6GB की रैम और 118GB का स्टोरेज के साथ में आएगा जिसकी कीमत 19,999 रु हो सकती है और ऐसा कहा जा रहा है कि इसके अंदर आपको नेबुला और यहां पर सिल्वल कलर का ऑप्शन भी मिल सकता है बात करें यहां पर रियल्मी एक सेवन प्रो 5G की तो यहां पर आपको वही 8GB की रैम और 128GB की स्टोरेज मिलती है जो की वेरिंट आएगा साथी में कल अधिया टेक डामेंसिटी 1000 प्लस चिपसेट का साथ मिलेगा फोन में 64MP का प्राइमरी सेंसर वाला क्वाड रियर कैमरा सेटप होगा सेटप में 8MP अल्ट्रा वाइड एंगल सेंसर और 2MP का पोट्रेट लेंस और 2MP का माइक्रो लेंस भी हो सकता है स्मार्टफोन 65W का सूप पर फास्ट शार्जिंग सपोर्ट वाली बैटरी की साथ में आएगा और हाल फिलाल जो अभी रूमर्स आ रहे हैं कि प्रो 5G मॉडल जो है वो उसके चायना में लॉंच किया आग है जहां पर ऐसा बताया जा रहा है कि उसके अंदर आपको 32MP का फ्रंट कैमरा मिलता है और 45 1500mAh की बैटरी बैकप मिल जाती है वहीं बात कर लेते हैं Realme X7 5G की तो Super AMOLED Full HD डिस्पले होगा इसमें भी MediaTek Dimensity 800U चिप सेट हो सकता है स्मार्ट फोन में ट्रिपल रियर कैमरा सेट अप होगा जिसमें 64MP का प्राइमरी सेंसर 8MP का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस और 2MP का Macro Lens हो सकता है और यहां पर ऐसा भी का जाए है Realme स्मार्ट फोन में 50W का आपको सपोर्ट मिल सकता है जहां पर Super Fast Charging का Option भी मिल सकता है और इसकी जो बैटरी बैकप होगी वो होगी 4300MH की जहां पर हमें 4500MH की एक जगह मिलती है लेकिन यहां पर आपको 4300MH की मिलती है फोन का जो वजन हो सकता है वो 185 ग्रैम तक का हो सकता है लेकिन Realme X7 का जो स्टोरेज है वो आपको 128GB स्टोरेज के साथ में या फिर दो वेरेंट होंगे जिनमें आपको 6GB और 8GB का RAM मिल सकता है तो ऐसी ही कुछ लीक सामने निकल के आई है प्राइजेज भी सामने निकल के आई है लॉंच से पहले आप लोगो को काफी अच्छी लगी होगी इंफॉर्मिशन वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न झाल